Hello, uh, welcome back again. So in last video I teach you a simple concept about assets. Um, हम लोग एसेट्स किस तरह से ऐड कर सकते हैं, एसेट्स किस तरह से काम करते हैं। सो, इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको सिखाऊंगा आप किस तरह से ऐप आइकन्स क्या होती हैं बेसिकली एंड आप किस तरह से अपनी मोबाइल एप्लीकेशन में ऐप आइकन्स को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, सो ये बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसके बिहाइंड लॉजिक क्या है, ऐप आइकन्स होती क्या है, ऐप आइकन्स हम क्यों यूज़ करते हैं, सो ये प्रोसेस मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। राइट now अगर आप देखें तो यहाँ पर अगर इसको मैं रिमूव करता हूँ, ओके, एंड ये हमारी एप्लीकेशन है हेलो वर्ल्ड, या ये कौन सी एप्लीकेशन है, हेलो वर्ल्ड। अब हेलो वर्ल्ड एप्लीकेशन की जो ऐप आइकन है वो है Flutter का logo. Okay, now similarly we have other apps shortcuts. यहाँ पर इसका ऐप आइकन बहुत ब्यूटीफुल है। Then we have files, यहाँ पर देखें फोल्डर का ऐप आइकन है। एंड यहाँ पर देखें फोटोज़ की ऐप है तो हमारे पास फोटोज़ का ज़बरदस्त किस्म के ब्यूटीफुल, यहाँ पर इसको मैं दोबारा क्लोज़ कर देता हूँ। देखें इसकी ऐप आइकन निहायत ही खूबसूरत है। अब हम ऐप आइकन्स इसलिए ऐड करते हैं ताकि हमारी ऐप जो यहाँ पर आपके पास जब इंस्टॉल हो जाती है तो it looks beautiful and it makes more sense to the user. So for example यहाँ आपकी एप्लीकेशन का नेम क्या है, फाइल्स, तो यहाँ पर इसके फोल्डर्स, इसकी जो ऐप आइकन है इस सेल्फ इंडिकेट कर रहा है कि ये फाइल्स मींस फोल्डर्स, इसके अंदर फोल्डर्स होंगे। Then we have this watch, तो यहाँ पर देखें आपके पास वॉच का आइकन बना हुआ है, ठीक है। सो इट्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी के यहाँ पर क्या हो रहा है। Then we have this contacts, तो यहाँ पर देखें सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है आइकन कि यहाँ पर इस इसके अंदर कॉन्टैक्ट्स हैं। या देखें हेल्थ है तो हेल्थ के ऊपर यहाँ पर हार्ट बना हुआ है, या मैप्स है तो मैप्स के ऊपर देखें नेविगेटर बना हुआ है। इफ़ कैलेंडर्स हैं, कैलेंडर की ऐप आइकन है तो कैलेंडर के ऊपर देखें यहाँ पर आपके पास आ, आ, क्या बना, यहाँ पर देखें आपके पास डेट शो हो रही है, ऐप आइकन है, ठीक है बेसिकली। नाउ सिमिलरली हमारी ऐप जो आइकन है वो ये है हेलो वर्ल्ड, और ये ऐप आइकन आपकी प्ले स्टोर के ऊपर भी या ऐप स्टोर के ऊपर जब आप इसको पब्लिश करते हैं वहाँ पर भी आपको ये शो होती है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट थिंग इसके ऐप आइकन्स आप कौन से प्लेटफॉर्म्स में बना सकते हैं। Now that is the that is not your task कि आप ऐप आइकन्स को खुद बनाएं, ठीक है। उसके लिए हमारे पास डिज़ाइनर्स होते हैं जो आपके लिए एप्लीकेशंस बना देते हैं। For this project let me show you, मैंने यहाँ पर एक uh, ये फिग्मा एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है, जो कि आप गूगल कर सकते हैं या आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर आप अपनी ऐप आइकन्स बना सकते हैं। So this is the Dibs app, ठीक है। मैं अपने एक क्लाइंट के साथ काम कर रहा हूँ, उनके डिज़ाइनर्स ने मुझे ये ऐप आइकन बना कर दी है। सो अगर इसके ऊपर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पर देखें इस ऐप आइकन्स का हमेशा याद रखिएगा, ऐप आइकन्स का जो साइज़ होता है वो विड्थ एंड हाइट जो होती है वो 124 पिक्सल होता है। अगर आप इसका साइज़ कम या ज़्यादा होगा तो ये आपके लिए ऐप आइकन्स सही वे में काम नहीं करेंगे, ठीक है। सो अब आप देखें ये app icon है और देन आपने देखें उस डिज़ाइनर ने कितने मज़े का iOS प्रीव्यू बनाया है कि आप इस तरह से आपकी आइकन जो है वो iOS apps के ऊपर नज़र आएगी, मोबाइल में इस तरह से नज़र आएगी, ऐप स्टोर के ऊपर इस तरह से नज़र आएगी, नोटिफिकेशंस में देखें इस तरह से नज़र आएगी, एंड देन आप देखें यहाँ पर अगर आप इसको शो करते हैं तो वो इस वे में नज़र आएगी, ठीक है। देखें कितना ज़बरदस्त ने ब्यूटीफुली हर चीज़ को एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। आप देखें नोटिफिकेशंस में, अब आप यहाँ नोटिफिकेशन में आ जाएँ तो आपकी app icon इस तरह से नज़र आएगी, ठीक है। नाउ अब ये app icon यहाँ से मैं तो डाउनलोड कर सकता हूँ, डाउनलोड मैंने ऑलरेडी कर रखी है, यहाँ से मैं इसको एक्सपोर्ट कर देता हूँ, मैंने एक्सपोर्ट कर रखी है। मीनवाइल अगर आप खुद अपनी app icon बनाना चाहते हैं, आप इस सिंपल फिग्मा सॉफ्टवेयर में आ जाएं, आप किसी भी सॉफ्टवेयर में आ जाएं, ठीक है। अब आपने करना क्या है, आप और प्रेस करें, ओके, एंड यहाँ पर देखें और के बाद आपके पास ये रेक्टेंगल आ जाएगा। इस रेक्टेंगल को आपने 1024, ओके, एंड 1024 आप इसको हाइट एंड विड्थ दे दें, ठीक है। एंड देन आप क्या करें, यहाँ पर सिंपली एक टेक्स्ट यूज़ करें, ठीक है। देखें टेक्स्ट एंड यहाँ पर हेलो हेलो वर्ल्ड, ओके, देखें ये आपके पास डब्ल्यू ओ और L D hello world. And अब आप इस कंटेनर का जो ये देखें कलर है ना, यहाँ से आप इसको ब्लैक कर दें और आपके पास जो टेक्स्ट है उसको आप यहाँ देखें ये फिल कलर्स में यहाँ से आप इसको वाइट कर दें। एंड आप यहाँ से इसके साथ और क्या कर सकते हैं, अब आप इसको हेलो वर्ल्ड को थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप बड़ा कर दिया और इस हेलो वर्ल्ड को मैं यहाँ पर थोड़ा सेंटर में ले आया। एंड सेंटर में लाने के बाद इसकी ये जो मुझे हाइट है ये अच्छी नहीं लग रही, सो मैं इस हाइट को यहाँ से ओके सो मैं ऑब्वियसली इसका एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट इस तरह से आपकी app icon बन जाएगी। आप इसको ग्रुप कर लें, कमांड या कंट्रोल ग्रुप कर लें, ठीक है। एंड यहाँ से आप इसको एक्सपोर्ट कर लें, ओके। एक्सपोर्ट करने के बाद आपने इसको एक्सपोर्ट कर लिया एंड यहाँ डाउनलोड में आप इसको सेव कर दें एच ई हेलो वर्ल्ड। अब ये आपकी app icon बन गई है। आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं। आप अगर आप अगर आप यहाँ नहीं बना सकते, आप यहाँ से कोई भी इमेज यूज़ कर लें। देखें यहाँ पर आपके पास कोई भी इमेज आ रही होगी, आप किसी भी इमेज को यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये देखें डिफरेंट इमेजेस आ रही हैं आपके पास एंड देन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब जो मैंने इमेज यहाँ पर देखें ये हेलो वर्ल्ड वाली इमेज थी ना, तो यहाँ पर अगर आप आ जाएं अपनी ऐप के अंदर तो आपकी जो ऐप आइकन्स होती है ना वो एंड्रॉयड के लिए डिफरेंट फोल्डर्स में होती है, डिफरेंट साइजेस में होती है एंड iOS के लिए डिफरेंट साइजेस में होती है।
क्यों? क्योंकि आपके पास जो डिवाइस है ना वो डिवाइसेस के डिफरेंट साइज़ होते हैं। सो फॉर एग्जांपल आपके पास थ्री इंचेस की डिवाइस हो सकती है, फाइव इंचेस की डिवाइस हो सकती है, सेवन इंचेस की डिवाइस हो सकती है, टैबलेट्स हो सकते हैं, ठीक है। सो अब आपकी जो app icon है ना वो ऑटोमेटिकली उनके साथ साइज़ उसका चेंज होगा। स्मॉल साइजेस पर स्मॉल साइजेस के साथ एडजस्ट होगी एंड बड़ी जो साइजेस के आपके लैपटॉप्स या डिवाइसेस हैं उनके लिए वो अकॉर्डिंगली एडजस्ट होगी, ठीक है। नाउ सी थिंग्स, यहाँ पर अब ये एक स्मॉल साइज है तो यहाँ पर आपके पास ये आइकन शो हो रही है। Now if I go to my iOS section, यहाँ पर देखें iOS रनर, रनर में ये आपके पास देखें app icons और यहाँ पर देखें ये आपके पास ये डिफरेंट साइजेस की देखें app icons यहाँ पर शो हो रही हैं 11 डिफरेंट साइजेस की, ठीक है। ये देख रहे हैं 11 डिफरेंट साइजेस की। तो ये साइजेस जो है ना ये आपकी app icons को यहाँ पर ऑटोमेटिकली वो एडजस्ट हो जाते हैं जो आ, जिस टाइप का उसको स्क्रीन का साइज मिलता है। So for example this is four and half inches, ठीक है। अब iPhone 13 pro max is almost 6.2 inches, तो वहाँ पर ये ऑटोमेटिकली या 5.2 inches I am not sure about, but वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, ठीक है। सो बेसिकली वो यहाँ पर आ जाता है। नाउ द थिंग इज के अभी तो हमारे पास ये एक इमेज है, ये हेलो वर्ल्ड वाली। अब इनको हम डिफरेंट एट साइजेस में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, that is really important. So अब आपने करना क्या है, आपने अपनी एमुलेट ब्राउज़र ओपन कर लेना है एंड आपने टाइप करना है app I app app icon dot co C O. Remember ये तब काम करेगी, ये तब काम करेगी जब आपकी जो app icon का साइज़ है वो 1024 1024 होना चाहिए। अगर नहीं है तो ये आपके लिए काम नहीं करेगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अपनी app icon को यहाँ पर ड्रैग कर दें, ओके। एंड यहाँ से फॉर एग्जांपल आप आईफोन के लिए क्रिएट करना चाहते हैं तो आईफोन सेलेक्ट कर लें, आईपैड के लिए करना चाहते हैं आईपैड सेलेक्ट कर लें, और एंड्रॉयड के लिए करना चाहते हैं तो एंड्रॉयड सेलेक्ट कर लें। सो मैंने यहाँ पर iPad, iPhone and Android select कर लिया है और यहाँ से मैंने इसको जनरेट के ऊपर क्लिक कर लिया है। अब जब मैंने जनरेट के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर आप देखें मेरे पास ये फोल्डर डाउनलोड हो गया। यहाँ से मैंने फोल्डर को आइडेंटिफाई कर लिया एंड फोल्डर को आइडेंटिफाई करने के बाद मैंने इसको अनजिप कर लिया। अनजिप करने के बाद मैं इस फोल्डर के इन, आ, आ, इस फोल्डर के अंदर आ गया हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर देखें मेरे पास ये एक फोल्डर बन गया एसेट्स डॉट एक्स कैसेट्स। तो यहाँ पर देखें मेरे पास 11 डिफरेंट साइजेस के app icons बन चुकी हैं, ठीक है। देखें यहाँ पर आपको स्मॉल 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 और ये फिर आगे चेंज होता जा रहा है। सिमिलरली यहाँ पर एंड्रॉयड के लिए ना फिर हमारे पास फाइव डिफरेंट किस्म की आ, app icons होती हैं, ठीक है, और वो खुद ही वेरी करती हैं डिवाइस टू डिवाइस, ठीक है। अब वो आपकी, आपकी हेक्टिक नहीं है, उसके लिए आपने क्या करना है, आप यहाँ पर आ जाएं एसेट्स में, सॉरी नॉट एसेट्स में, एंड्रॉयड के यहाँ फोल्डर है, दिस एंड्रॉयड के फोल्डर में यहाँ पर ऐप, ऐप में सोर्सेस, सोर्सेस में मेन, एंड मेन में आपके पास है रिसोर्सेज, एंड रिसोर्सेज में आप आ जाएं, ये देखें मिप मैप, ठीक है। अब यहाँ पर ना मिप मैप में one two three four five five, आपके पास फाइव डिफरेंट टाइप्स की, अ, app icon है। यहाँ पर देखें ये स्मॉल है, ठीक है, और सबसे बिग है आपके पास X X X H D P I, ये देखें। अब ये एक बड़ी app icon है और ये एक स्मॉल ऐप, app icon है। यहाँ पर देखें ये इसका साइज़ है फाइव हंड्रेड बाइट्स, ठीक है, एंड यहाँ पर देखें तो ये है one point four four K B, ठीक है। सो ये एंड्रॉयड के लिए फाइव डिफरेंट टाइप्स की आइकन्स होती हैं, लेकिन द गुड थिंग इज़ कि हमारे पास ये वेबसाइट है जो कि हमें इन साइजेस में app provide, app icons provide कर देती है। Now what we need to do, अब आपने यहाँ पर इस मेन फोल्डर में रिसोर्सेज फोल्डर में आ जाना है, आप इसके ऊपर राइट क्लिक करें या डबल क्लिक करें और यहाँ पर आपने इसको क्या करना है, आपने यहाँ पे ओपन, और अगर आपके पास विंडो है तो आपने यहाँ पे एक्सप्लोर आ जाएगा, एंड यहाँ पर आपने इसको फाइंड कर लेना है। अब आपके पास देखें एक तो आपका ये फोल्डर है app icon वाला, ठीक है, एंड then आपके पास ये एंड्रॉयड फोल्डर है। अब एंड्रॉयड फोल्डर के अंदर ये जितने भी फोल्डर्स हैं ना, इनको आप कॉपी कर लें और आपका ये जो ऐप वाला फोल्डर है रिसोर्सेस, रिसोर्सेस में आके यहाँ पर आप पेस्ट कर दें और अप्लाई टू ऑल और इनको रिप्लेस कर दें, ठीक है। ये आपकी app icon change हो गई एंड्रॉयड के लिए। अब आपने करना क्या है, अब आपने iOS के लिए करना है। अब आपने इस एंड्रॉयड को यहाँ पर क्लोज कर देना है, iOS में आ जाना है, iOS में रनर में आ जाना है, रनर में आपने इसको डबल क्लिक और यहाँ पर आपने ओपन या एक्सप्लोर विंडोज़ के लिए फाइंडर कर लें और यहाँ पर अब आप इसको रनर में आ जाएं और रनर में अगेन आपके पास देखें दो किस्म के फोल्डर हैं, ठीक है। दिस वन, ओके, ये हमारा एंड्रॉयड का फोल्डर था, इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब आप देखें आपकी app icon वाला फोल्डर किधर है, या दिस वन, ये हमारी app icon का फोल्डर है, ठीक है, देखें ये वाला। तो अब आप देखें इस प्रो-, इसका नेम, इस फोल्डर का नेम और इस फोल्डर का नेम सेम है, तो अब आप इसको यहाँ पर ऐसे ले आए, ठीक है, एंड आपने करना क्या, आप इसको रिप्लेस कर दें, तो ये रिप्लेस हो गया। अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पर टर्मिनल में रन में, ये देखें रन फोल्डर में यहाँ से किल कर दें और अपने प्रोजेक्ट को दोबारा से रन कर लें, तो यू विल सी कि जब आपकी एप्लीकेशन रन होगी तो आपकी जो app icon है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी, ठीक है। सो वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी। एंड सिमिलरली मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एंड्रॉयड इम्यूलेटर में आ जाता हूँ एंड इम्यूलेटर में हम लोग यहाँ पर ओके, सो मैं यहाँ आ जाता हूँ S D K, sorry where we have device manager. Okay, device में यहाँ पर, uh, what type of devices we have, so यहाँ पर डिवाइस मैनेजर में आने के बाद Let me just, where are my devices? So create new device. Okay, ये Pixel 4a, next, next, finish, और ये अब आपके लिए यहाँ पर आपका जो इमुलेटर की डिवाइस है वो रन हो जाएगी। एनीवेज हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो चुकी है। अब मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अब आपने अगर देखा हो तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर चेंज हो चुकी है, hello world. So let me just, you know what, let's do one thing. आप, आप अपने यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को दोबारा से किल करें, ठीक है, अपनी इस एप्लीकेशन को यहाँ से रिमूव करें, डिलीट कर दें, ठीक है, डिलीट एंड डिलीट करने के बाद अपने इस प्रोजेक्ट को फिर से रन कर लें। ओके, प्रोजेक्ट को रन करने के बाद आपने यहाँ से पिक्सल 4 को भी लॉन्च कर लेना है ताकि हम इसको टेस्ट कर लें अपने, अ, अ, इम्यूलेटर के ऊपर भी। सो उसके लिए अब आपने करना क्या है, यहाँ से आपने अब आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, सॉरी पिक्सल 4a जब ये रन हो जाएगा, ठीक है। सो अगेन यहाँ पर आपके पास ये देखें पिक्सल 4a का ऑप्शन आ गया है। अब आप अपने प्रोजेक्ट को रन कर दें यहाँ पर, तो यहाँ पर जब ये प्रोजेक्ट रन हो जाएगा तो you will see कि आपकी जो app icon है वो यहाँ पर चेंज हो गई है। सो you see हमारी app icon यहाँ पर देखें, मैंने इसको डिलीट किया तो हेलो वर्ल्ड यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं iOS के लिए हमारी app icon change हो गई है एंड iOS, uh, Android के लिए हम लोग अभी इस इम्यूलेटर पर जाते हैं और यहाँ पर जैसी ही हमारी एप्लीकेशन रन होती है तो हम उसका देख लेते हैं कि वो किस तरह से हमारी app icon यहाँ पर हमें शो होती है। So let's wait for it, it will take at least 1 minute और और not, not more than that, but इतना ही टाइम लेगी, ठीक है। And, and, and the last of, मैं इसको सम अप करूँगा कि किस तरह से हमने अपने इस फर्स्ट चैप्टर को ख़त्म कर लिया, ठीक है। हमारा फर्स्ट चैप्टर ख़त्म हो गया and, and next, next chapter we will move ahead one step and I will teach you के how, uh, stateless widgets क्या होते हैं, हॉट रीलोड क्या होता है, हॉट रिफ्रेश क्या होता है, um, ये क्या टर्मिनोलॉजीज हैं, किस तरह से काम करती हैं। I am really sorry boys, ये रन ही नहीं हुआ था, so it was that's why it's taking bunch of time. So now it's, it's, it's running. So इन तमाम स्टेप्स को हम देखेंगे एंड थोड़ा सा स्टेप हम आगे जाएंगे एंड अपनी एक, uh, login screen, login screen को क्रिएट करेंगे। Insufficient storage. So let's go to our simulator. हमने इसको लॉन्च किया था, सो लेट्स लॉन्च दिस, ठीक है। एंड यहाँ पर we have the, we have 4A332 and we have this Okay, and okay, let's just run this Pixel 5a. Let's just run it on. Actually एक, एक, एक डी, आप इसको कह सकते हैं बग है या व्हाटएवर ना, मैकबुक एम वन में। सो ये एक इशू आ रहा है कि जब आप यहाँ पर सिमुलेटर ओपन करते हैं तो आपको कहता है इनसफिशिएंट, um, स्पेस। जब मैं इसकी स्पेस वहाँ से इंक्रीज़ कर देता हूँ स्टिल इट सेज के इनसफिशिएंट स्पेस। तो I am not sure about why it's happening but it is happening actually. So anyways, मैंने आपको स्टार्ट में वो प्रॉब्लम बता भी दिया था फर्स्ट, फर्स्ट कुछ वीडियोस में। Again it's, it's, it is saying insufficient space, so let's use this A3 and run it again. Okay, so let's see if it works or not, but if, if it didn't work then I'm pretty sure and I'm 100% sure कि आपके केस में ये काम कर रहा होगा। ठीक है, again installing the old version and we have the space issue as well, request internal but not enough space. So ये यहाँ से kill हो रहा है। ठीक है, again and again it is, it is actually killing itself. So no problem, uh, we just let's just delete it everything and यहाँ से इसको हमने डिलीट कर दिया। But anyways the whole point is कि अगर आप अपने इसको फिजिकल डिवाइस पे या अपने साथ सिमुलेटर पे रन कर रहे होंगे तो आपके साथ ये ज़रूर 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 रन हो रहा होगा। आप, आपको मैंने इनिशियली ये प्रोजेक्ट रन करके दिखाया था कि किस तरह से ये रन होता है एंड आपने आई होप कि आपको आपके पास ये रन हो चुका होगा। ठीक है, एंड्रॉयड एम वन में ये थोड़ा सा इशू आ रहा है सिमुलेटर्स का, ये it's, it's, it's a bug, it's not something that के, आ, हम लोग के पास इशू आ रहा है। ठीक है, एनीवेज आई होप कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, आपने बहुत कुछ सीख लिया होगा। एंड, uh, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें एंड, uh, मेरी फेसबुक कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका, जिसके ग्रुप का लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखें and thank you so much for watching this. I will see you in the next video.